जब plant में बिना फर्टिलाइजेशन के ओव्यूल खुद को एम्ब्रियो में कन्वर्ट करते हैं तो उसे हम apomixis कहते हैं। अब हम ये जानते हैं कि दो गैमेट्स के फ्यूजन होने पर फर्टिलाइजेशन होता है, जिससे एम्ब्रियो तैयार होता है। लेकिन यहाँ ऐसा नहीं होता। यहाँ होता है ये कि ओव्यूल बिना फ्यूजन किए ही खुद को एम्ब्रियो में बदल लेता है। इसे ही apomixis कहते हैं। Apomixis प्रोसेस में फर्टिलाइजेशन नहीं होता। Apomixis प्रोसेस में गैमेट्स नहीं बनते और ना ही उनका फर्टिलाइजेशन होता है। इसमें असेक्सुअल मेथड से रिप्रोडक्शन होता है। Apomixis में मियोसिस नहीं होता, मतलब megaspore mother cell डायप्लॉयड होता है, खुद को हैप्लॉयड एग यानी कि गैमेट्स बनाने के लिए मियोसिस करता है। तो apomixis में मियोसिस नहीं होता है और सिनगैमी भी नहीं होता। सिनगैमी मतलब जब मेल गैमेट और फीमेल गैमेट फ्यूज करके जाइगोट बनाते हैं, उसे सिनगैमी कहते हैं, और ये प्रोसेस भी नहीं होता। तो क्या होता है? ओव्यूल बिना फ्यूजन किए खुद को एम्ब्रियो में बदल लेता है, यही होता है apomixis. Apomixis में जब गेमेटोफाइट ऑर्गन या सेल बिना फर्टिलाइजेशन के एम्ब्रियो बनाता है तो उसे अपोगैमी कहेंगे। और अगर डायप्लॉयड स्पोरोफाइट सेल बिना मियोसिस के खुद को डायप्लॉयड गैमेट में बदल लेता है तो उसे अपोस्पोरी कहेंगे। ये ऑरेंज और मैंगो में होता है। Apomixis के तीन मेन कैटेगरी हैं, recurrent apomixis, non recurrent apomixis और एडवेंटिव एम्ब्रियोनी। Recurrent apomixis में आर्किस्पोरियल सेल या न्यूसेलस से एम्ब्रियो सैक बनता है। इसमें डेप्लोस्पोरी और अपोस्पोरी होता है। डेप्लोस्पोरी यानी कि जब डायप्लॉयड megaspore mother cell से एम्ब्रियो सैक बनता है तो उसे डायप्लॉयड स्पोरी कहते हैं। ये टेरेक्सिकम में दिखता है। अपोस्पोरी में न्यूसेलर सेल से एम्ब्रियो सैक बनता है। Non recurrent apomixis. Non recurrent apomixis में मियोसिस सेल डिवीजन यानी कि मियोटिक डिवीजन में megaspore mother cell खुद को एम्ब्रियो सैक में कन्वर्ट कर लेता है, बना लेता है। Megaspore mother cell diploid होता है और एम्ब्रियो सैक हैप्लॉयड होता है, जो कि मियोसिस के कारण होता है। इस प्रोसेस में तैयार होने वाले plant ज़्यादातर स्टराइल होते हैं और सेक्सुअली रिप्रोड्यूस नहीं करते। ये निकोटियाना में दिखता है। तीसरा, एडवेंटिव एम्ब्रियोनी में नॉर्मल एम्ब्रियो के साथ साथ एक और apomixis प्रोसेस से एम्ब्रियो तैयार होता है। इसमें सोमैटिक न्यूसेलस या इंटेगुमेंट से एम्ब्रियो डेवलप होता है, तैयार होता है। ये टाइप मैंगो, ऑरेंज और लेमन plant में कॉमन होता है। एडवेंटिव एम्ब्रियोनी एक नया कंडीशन पैदा हो जाता है जिसे पॉलीएम्ब्रियोनी कहते हैं।